नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Civil Academy के इस यूट्यूब चैनल पर। हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले सीरीज़ में आगे बढ़ रहे हैं। आज हमारा पांचवा लेक्चर है ये। आशा करता हूँ कि पहले के जो चार लेक्चर्स हैं आपने उन्हें देख लिया है और तब आप यहाँ पर पहुँचे हैं। नहीं देखा है तो इस लेक्चर के ख़त्म होने के बाद आप उसे जाकर ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कुछ हद तक सभी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। जो आपके थर्ड लेक्चर में मैंने पढ़ाया था, जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 है, इंडस्ट्री 4.0 जिसे कहते हैं, उसी के टेक्नोलॉजीज़ हैं जो हमने लेक्चर फोर में देखे और अब लेक्चर फाइव में देखने जा रहे हैं। आज हम लोग डिस्कस करेंगे दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, पहला आपका AR/VR और दूसरा आपका आईओटी। AR/VR आपको डिटेल में ज़्यादा तो नहीं पढ़ना है, बट मैं आपको एक ओवरव्यू दूंगा कि कैसे वो काम करता है और क्या-क्या एप्लीकेशंस हो सकते हैं उसके फ्यूचर में, क्योंकि फ्यूचर आपका इन टेक्नोलॉजीज़ के बेसिस पर ही है, तो इन्फॉर्मेशन तो आपको होना ही चाहिए उसके बारे में। फिर हम देखेंगे आईओटी को, क्या है इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए तो अपना हम टॉपिक शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक है एक्सआर टेक्नोलॉजी। एक्सआर क्या होता है? एक्सआर होता है extended reality. जैसे मैं आपको समझाऊं तो हम रियल लाइफ में जैसे कहते हैं ना, किसी किसी को आपने सुना होगा कहते हुए रियलिटी में जियो, ख्वाब मत देखो बुनो, ऐसा कुछ स्टेटमेंट्स कहीं कहीं आप सुने होंगे। वही रियलिटी है एक्चुअली। रियलिटी मतलब जो हमारा फिजिकल वर्ल्ड है, इसी फिजिकल वर्ल्ड को जब हम एक्सटेंड करते हैं वर्चुअल वर्ल्ड में, तब हम उसे कहते हैं extended reality. Extend for extended, और जो आपका आर है यहाँ पर ये हो जाता है आपका extended reality. क्या होता है ये extended reality? जैसे अगर आप लोगों ने सिस्टम जनरली यूज़ किया हो, पीसी यूज़ करते हो, तो हमारे पास अगर कभी दो स्क्रीन्स होते हैं तो हम कभी-कभी एक्सटेंड करते हैं। जैसे जो, जो भी हम एक स्क्रीन पर देख पा रहे हैं उसको हम स्प्लिट कर देते हैं दो स्क्रीन्स में, एक्सटेंड करते हैं। तो वैसे ही जो हमारा रियल वर्ल्ड है उसको हम एक्सटेंड कर रहे हैं वर्चुअल वर्ल्ड में, ठीक है। अब क्या है ये वर्चुअल वर्ल्ड, आगे देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एक्सआर होता है, extended reality, ये एक अम्ब्रेला का काम करता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे एक अम्ब्रेला बना हुआ है। क्या है ये? इसके अंदर तीन मेन जो आपके पोर्शंस होते हैं। पहला आपका वीआर यानी virtual reality, दूसरा आपका एमआर यानी मिक्स्ड रियलिटी, और तीसरा होता है आपका एआर यानी augmented reality, ठीक है। इन तीनों चीज़ पर हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर आपका मेनली कंटेंट है कि क्या-क्या मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए, ह्यूमन का जो इवोल्यूशन हुआ है वो आप देख सकते हो। कैसे, वैसे बहुत लोग इसको बोलते हैं कि ये, कुछ लोग हैं जो इसको नहीं मानते हैं, बट कहा जाता है कि हमारा जो इवोल्यूशन हुआ है वो बंदरों से हुआ है, एप से हुआ है। तो आप देख पा रहे हो कि हमारा इवोल्यूशन किस तरह से आगे बढ़ रहा है।
यहाँ से लेके हम अभी फ़िलहाल इस स्टेज पर पहुँचे हैं, या ये कह लो हम इस स्टेज पर हैं। यहाँ पर धीरे धीरे रोबोटिक्स और डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ के आ जाने से हम इस ओर अग्रसर हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि जब किसी का हाथ नहीं होता है, मतलब जो दिव्यांगजन होते हैं, अगर मान लो किसी का हाथ टूट गया हो बचपन में या फिर उनका हाथ नहीं है, तो प्रोस्थेटिक आर्म, प्रोस्थेटिक लेग लगाए जाते हैं, तो आप उसको यहाँ पे इमेजिन कर सकते हो। भविष्य में उसका और इम्प्लीमेंटेशन यहाँ हो सकता है। रोबोट्स, जिसे मैंने आपको लास्ट क्लास में, लास्ट टू लास्ट क्लास में बता रहा था कि कैसे हम जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सुपर लेवल पे चले जाते हैं तो रोबोट्स हमको पूरी तरह से गाइड करते हैं, सुपरवाइज करते हैं, जो फ्यूचर हो सकता है तो वो आपका यहाँ पर है। और ये है आपका डिजिटल इवोल्यूशन, यानी अवतार्स, जिसे आप कहते हो three D version of anything virtually. ये है आपका अवतार। लास्ट में आपको मैं दिखाऊंगा अभी एक अवतार किस तरह का दिखता है, ठीक है। चलिए, अब इसमें कुछ फंडामेंटल्स होते हैं, बस एक बार सुन लीजिए। जरूरी नहीं है कि आपको ये याद रहे पूरी तरह से, बट अगर कभी किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपसे कुछ बेसिक आइडिया जानना कोई चाहे तो आप इसको बता सकते हो। फंडामेंटल्स क्या होता है, जैसे हम नॉर्मल लाइफ में, रियल लाइफ में जिस तरह से चीज़ों को देखते हैं, सेम हम काम करते हैं वर्चुअल लाइफ में भी, ठीक है। जैसे मैंने आपको उस दिन एक रोबोट का एग्जाम्पल दिया था कि कैसे एक रोबोट एक बच्चे की तरह उठ के खड़ा हो रहा था, तो कैसे रियल लाइफ में जैसा हम लोग कर रहे थे, हमने रोबोट को वैसा ही ट्रेनिंग दिया, वैसा ही उठना, वैसा ही उसी प्रकार का पोज देके उसी प्रकार से अपने जॉइंट्स को हिलाना, और तब फिर हम ऊपर उठते हैं। तो ऐसा ही ट्रेनिंग हम वर्चुअल वर्ल्ड के लिए भी करते हैं। अब देखिए, हम जनरल लाइफ में हम कैसे देखते हैं, हमारा एक वर्चुअल, हमारा एक आंख का विजन होता है कि हम लोग एक पार्टिकुलर एंगल तक ही देख सकते हैं हॉरिजॉन्टली। जैसे आपका अगर आप स्ट्रेट फेस किए हुए हो तो आपका आंख पूरा क्या 360 डिग्री तक देख सकता है? नहीं देख सकता है। आपका जो विजन है वो इतना तक सीमित हो जाता है, ठीक है, एक कोनिकल स्ट्रक्चर में सीमित हो जाता है हॉरिजॉन्टल प्लेन में अगर देखें तो। वर्चुअली भी अगर हम देख, मतलब वर्टिकली भी अगर हम देखें तो आप पूरा 180 डिग्री तो एक बार में नहीं देख सकते हो, ठीक है। तो वही यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि जो आपका विजन है वो लिमिट हो जाता है, 180 डिग्री तक आप पूरी तरह से नहीं देख सकते हो। तो वैसे ही जो आपके वर्चुअल डिवाइसेस होते हैं, जो जिनका हम यूज़ करते हैं इन एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजीज़ को बनाने और उसको एक्सपीरियंस करने में, उनका भी लिमिटेशंस होता है। जो आपका हॉरिजॉन्टल फील्ड ऑफ व्यू, इसको हम कहते हैं फील्ड ऑफ व्यू, कहाँ तक हम देख पा रहे हैं। और दूसरा होता है आपका वर्टिकल फील्ड ऑफ व्यू। पहला होता है आपका हॉरिजॉन्टल फील्ड ऑफ व्यू और दूसरा होता है आपका वर्टिकल फील्ड ऑफ व्यू, यानी हम हॉरिजॉन्टली कितना देख पा रहे हैं और हम वर्टिकली कितना देख पा रहे हैं, ठीक है। फिर होता है डेप्थ ऑफ फोकस, ये वाला चीज कि जैसे आपके आंख में भी एक फोकस होता है जहां पर आप, जो आपका लेंसेज होते हैं, जो आई लेंस होते हैं, वो इमेजेस को वहां पर फोकस करता है। अगर वो आगे पीछे होता है तो आप स्पेक्स लगाते हो, लेंस लगाते हो ताकि वो क्लियरली विजिबल हो आपको। तो वैसे ही जो डिवाइसेज हैं उसमें भी लेंसेज यूज होते हैं ताकि फोकस आपका मेंटेन रह सके। जैसे यहाँ पर भी जो फोकस पॉइंट है वो यहाँ पे देख सकते हो आप इस डिवाइसेस के थ्रू। फिर आपको आता है डिग्री ऑफ फ्रीडम। यहाँ पर आप देख सकते हो degree of freedom. Degree of freedom के बारे में मैंने रोबोटिक्स में भी चर्चा किया था, लेकिन कुछ खास आपको बताया नहीं था मैं कि डिग्री ऑफ फ्रीडम होता क्या है। एक्चुअली डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है आपको कि आप किसी एक जॉइंट पर कितना मूवमेंट कर सकते हो। जैसे आपका मान लो जो कलाई का जो जॉइंट है, इस जॉइंट को आप देखो, कलाई, ये कलाई कितना मूव कर सकता है, ठीक है। बहुत लोगों का पूरी तरह से मुड़ जाता है, बट मेरा नहीं मुड़ रहा है। तो आप समझो कि 180 डिग्री का इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम है, ठीक है। वहीं पर आप अगर मान लो किसी, जैसे ये कलाई है आपका, ये कलाई पूरी तरह से गोल गोल भी घूम सकता है, बट क्या आपका ये पोर्शन गोल गोल घूम सकता है? नहीं, या तो वो ऊपर ही जाएगा या नीचे आएगा, केवल ऐसे हो सकता है, ठीक है। ये ऐसे ऐसे तो पूरी तरह नहीं हो सकता है। फिर आपका जो शोल्डर का पोजीशन है, ये शोल्डर आपका सर्कल में घूम सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन क्या इसके इधर आ सकता है? नहीं आ सकता है। तो हर पॉइंट का, हर जॉइंट का एक डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है कि कितने एंगल तक वो घूम सकता है और किस डायरेक्शन में वो घूम सकता है। तो ये आपका कहलाता है डिग्री ऑफ फ्रीडम। जैसे आपका भी एक कुछ लिमिटेशन होगा कि आप जैसे अगर कोई बहुत कंजर्वेटिव फैमिली से होगा तो उसके पास लिमिटेशन होंगे कि नौ बजे तक घर में आ जाना है, फिर उसके बाद घर से बाहर नहीं निकलना है। कुछ जो बहुत मतलब लिबरल लोग होते हैं जो मतलब अपने किड्स को अलाउ करते हैं, तो वो लोग के लिए दिक्कत नहीं है, तो उनका डिग्री ऑफ फ्रीडम आपसे ज़्यादा है, आपका कम है, आप नौ बजे तक ही अलाउड हो बाहर घूमना, ठीक है। तो वैसे ही इस एज अ नॉर्मल उसको आप समझ सकते हो कि डिग्री ऑफ फ्रीडम इस तरह से है कि आप कितना ज़्यादा अपने जॉइंट के अकॉर्डिंगली मूव कर सकते हो। जैसे मैंने रोबोटिक्स आपको एग्जांपल दिखा था, तो जॉइंट के अकॉर्डिंग कहीं कहीं पे वो 360 डिग्री भी घूम सकता है, कहीं पर वो 180 डिग्री ही घूम पा रहा है, कहीं पर वो केवल 30 डिग्री तक ही घूम पाता है। तो वैसे ही जो आपके डिवाइसेज हैं, जो जिन डिवाइसेज के थ्रू आप यहाँ पर आइदर कोई एप्लीकेशन बना रहे हो या किसी एप्लीकेशन को एक्सेस कर पा रहे हो, एक्सपीरियंस कर पा रहे हो, तो उसका भी एक डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है। जैसे आप जब हेडसेट पहनते हो, आपने देखा होगा मॉल्स में या फिर किसी प्ले स्टेशन पे लोगों को वीआर हेडसेट पहन के गेम खेलते हुए या फिर कुछ ऐसा इनोवेटिव एक्सपीरियंस करते हुए। तो उनका भी लिमिटेशन है कि वो पूरी तरह से ऐसा नहीं है कि एक, एक 360 डिग्री पे घूम सकते हैं ऐसे, नहीं, उनका भी कुछ लिमिटेशन है, वो भी कुछ एंगल पर ही घूम सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। यह है आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम, कितना आप मूव कर सकते हो। जैसे देखो आपका शरीर का इस पॉइंट पे देखो, जो गला है आपका, वहां पर आप पूरी तरह से ऐसे घूम पा रहे हो पूरा। वैसे ही जो आपका सर है, जो ये रेड वाला लाइन आप देख पा रहे होगे, ये क्या है, वर्टिकल है, नीचे से लेके आप ऊपर तक जा सकते हो। और जो ये है वो आप इधर से इधर भी कर सकते हो, जो ग्रीन वाला जो एक्सिस आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये आपके तीन हो गए। वैसे ही आप खुद ऊपर नीचे भी कर, आप कूद भी सकते हो ऊपर, दाएं बाएं घूम भी सकते हो और सर्कुलर रोटेट भी कर सकते हो। तो ये तीनों एक्सिस हुए, तो तीन यहाँ पर और तीन यहाँ पर, तो कुल कितने हुए, सिक्स हुआ आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम, मतलब सिक्स एक्सिस के अराउंड आप अपने आप का मूवमेंट करवा सकते हो, ठीक है। जनरली रोबोट्स में सिक्स डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है। जैसे जैसे एप्लीकेशन आप देखते जाओगे आगे कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन पे डिग्री ऑफ फ्रीडम बढ़ जाता है, सात, आठ, चौदह तक भी होता है, ठीक। अब देखिए उससे ज़्यादा भी होता है। अब इन डिवाइसेस को यूज़ करने के लिए अब देखिए आप वर्चुअल वर्ल्ड में हैं कहीं पर ऐसा, तो आपका अपना फिजिकल हैंड तो वहाँ पे काम करेगा नहीं, क्योंकि वो एक ऐसा दुनिया है जहाँ पर आप वर्चुअली, मैं बताऊंगा इसको डिटेल में बताऊंगा, बट अभी बस इस चीज़ को ध्यान में रखिए कि हमारा एक वर्चुअल हैंड भी होता है। जब हम वर्चुअल वर्ल्ड में जाते हैं तो हमारा एक वर्चुअल हैंड भी होता है, हमारा वर्चुअल प्रेजेंस भी होता है, अवतार होता है। और इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हमें क्या चाहिए, कुछ डिवाइसेस चाहिए, जैसे आइदर आप कीबोर्ड से कंट्रोल कर सकते हो, माउस से कंट्रोल कर सकते हो, या फिर बोल के, जैसे आप बोल के कैसे, जो आपका असिस्टेंट है उसके थ्रू, या फिर जो टच स्क्रीन है आप इनपुट देते हो, तो ये सब आपके कंट्रोलिंग डिवाइसेस में आ जाते हैं। जो कंट्रोलर होता है आपको उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हो। चलिए, मैंने आपको बताया कि जो एक्सआर है वो एक अम्ब्रेला का काम करता है, यानी extended reality एक अम्ब्रेला है और जो एआर चाहे एमआर चाहे वीआर जो है उसके अंतर्गत आता है। जैसे जैसे आप रियल वर्ल्ड से आगे बढ़ोगे वैसे वैसे आपका जो फिजिकल इंटरेक्शन है वो कम होते जाएगा, वर्चुअल इंटरेक्शन ज़्यादा होते जाएगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, आज से कुछ साल पहले एक गेम लॉन्च हुआ था पोकेमॉन गो। काफ़ी लोगों आप में से आपने खेला भी होगा। क्या होता था, लोग एक्चुअल वर्ल्ड में, जैसे मान लो आप दिल्ली के कनॉट प्लेस पे बैठे हुए हो, तो कनॉट प्लेस से लेके आप दिल्ली हाट तक या फिर आप कह लो कि लाल किला तक आगे बढ़ते जा रहे हो। आपके मोबाइल में, आप मोबाइल का अपना जो कैमरा है या फिर जो आपका स्कैनर है उसको आप सामने लेके खोल के चल रहे हो। अचानक से बीच में आपको कहीं पर एक छोटा सा कुछ विजिबल क्रिएचर दिखाई दिया, कोई जानवर दिखाई दिया वर्चुअली मोबाइल में, एक्चुअल में वहाँ पे नहीं है, लेकिन आप वहाँ पहुँचे और जैसे ही वहाँ पर पहुँचे आपको वो मिल गया। तो ये आपका एग्जाम्पल है augmented reality का, मतलब रियल वर्ल्ड में जहाँ पर सब कुछ, आप रियल वर्ल्ड में हो, आप रियल वर्ल्ड में सब कुछ देख रहे हो, लेकिन वहाँ पर चीज़ों को मैंने ऑगमेंट कर दिया है। जैसे अब मान के चलो मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और मेरे सामने इस बॉटल का एक डिजिटल वर्जन, वर्चुअल वर्जन सामने आ जाए मेरे स्क्रीन में। सारा कुछ, सारा चीज़ रियल है, बट मैं एक, एक चश्मा लगाऊं और मुझे यहाँ पर कुछ दिखाई दे कि अच्छा यहाँ पर एक बॉटल पड़ा हुआ है, एक सामने एक बॉटल है, तो मैं इसे मैं कहूँगा ऑगमेंट चीज, ऑगमेंट किया गया है, augmented reality, ठीक है। वहीं पर जो आपका वर्चुअल वर्ल्ड है, जो वीआर है, virtual reality, ये क्या है कि मैंने एक अलग एटमॉस्फेयर ही बना दिया, एक अलग एनवायरनमेंट ही बना दिया है जो पूरा पूरी वर्चुअल है। मतलब मैं अभी यहाँ पर कुर्सी पर बैठकर आपकी क्लासेस ले रहा हूँ, ठीक है, लैपटॉप मेरे सामने पड़ा हुआ है, आप या तो क्लास में होंगे या फिर घर पर आप इस वीडियो को देख पा रहे होंगे। इमेजिन कीजिए आपकी जो क्लासरूम है, Civil Academy की जो क्लासरूम है, उसको मैं हूबहू जितने चेयर्स वहाँ लगे हुए हैं, जो आपका डिजिटल बोर्ड है, सर हम लोग जिस पे जिस पोडियम पे खड़े होकर पढ़ाते हैं, जो आपका एंट्रेंस है, जो साइड में वॉल्स पे मैप लगे हुए हैं, इधर जो लाइब्रेरी वाला पोर्शन है, मैं उसको डिजिटल रूप से तैयार कर दूं, ठीक है, एग्जैक्ट सेम रिप्लिका मैं तैयार कर दूं, जो चीज़ आप वहां देख रहे हो सेम चीज़ आपको वर्चुअल वर्ल्ड में दिखाई दे। आप एक स्पेक्स पहनो या फिर एक डिवाइस आप यहाँ पर लगा लो और आप वहाँ पे पहुँच जाओगे। आप यहाँ पर जैसे आपने 360 डिग्री वीडियो देखा होगा बहुत जगहों का, जब आप कोई जगह खोजते हो गूगल पे और जब उसको देखते हो तो बहुत, बहुत जगह 360 डिग्री वीडियो दिखाई देता है। जब उस पर क्लिक करते हो तो कैसे आप चारों तरफ से घूम कर देख सकते हो, अच्छा ये सामने कैसे दिखेगा, इधर से कैसा दिखेगा। सेम चीज़ आप यहाँ पे भी क्रिएट कर सकते हो virtual reality में। दो तरीके से क्रिएट होता है, एक तो आप यही 360 डिग्री कैमरा बीच में डाल दो और पूरा एनवायरनमेंट का आप कैप्चर कर लो, लेकिन इसमें होगा क्या कि आप इंटरेक्ट नहीं कर पाओगे। जैसे मान लो आपने टेबल के ऊपर उसको रखा तो टेबल के नीचे का पोर्शन तो आप नहीं देख पाओगे ना, क्योंकि कैमरा तो यहाँ है, उसने बस पूरे 360 डिग्री का फोटो ले लिया या वीडियो बना लिया, जो भी, नीचे का तो उसने नहीं देख पाया। बट जब आप खुद से क्रिएट करते हो तो आप पहले टेबल बनाओगे, मॉडलिंग करोगे टेबल का, कुर्सी बनाओगे वर्चुअल वर्ल्ड में, उन सभी को वहां पर सेट करोगे, तो आप झुक कर उसको देख भी सकते हो, इंटरेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। लास्ट में मैं एक वीडियो भी दिखाऊंगा जिससे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कैसे तीनों अलग अलग हैं, virtual reality, augmented reality और मिक्स्ड रियलिटी, ठीक। इतना आपको समझ, समझ में आ गया होगा कि virtual reality पूरा पूरी एक वर्चुअल वर्ल्ड होता है। जब आप हेडसेट पहन लेते हो तो आप रियल वर्ल्ड से कट जाते हो पूरी तरह से, क्योंकि उसमें अलग अलग सेंसर्स हैं। जैसे आपके कान में, कान के पास आपका एक जो हेडफोन जैसा होता है वो लगा रहता है। उसके बाद फिर आपके सामने, आँख के सामने आपका वो डिजिटल डिवाइस होता है। तो आप देख रियल वर्ल्ड में कुछ देख नहीं पा रहे हो, रियल वर्ल्ड का कुछ सुन नहीं पा रहे हो। जो भी आवाज़ आ रहा है आपको विद द ईयरफोन आ रहा है, और जो भी आप देख पा रहे हो वो एक स्क्रीन में देख पा रहे हो, ठीक है। अब क्योंकि आप बाहर से कट चुके हो तो पूरा पूरी आप वर्चुअल वर्ल्ड में और आप उस इन्वायरमेंट में खड़े हो जो इन्वायरमेंट हमने क्रिएट किया है, ठीक है। तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो, सबसे पहला स्टेज है आपका ऑगमेंट रियलिटी। तो उसमें आप मैक्सिमम रियल वर्ल्ड में रहते हो और मिनिमम रहते हो वर्चुअल वर्ल्ड में। फिर आप धीरे धीरे आगे बढ़ते हो मिक्स्ड रियलिटी में, तो आपका अराउंड 50% पोर्शन जो होता है वो रियल वर्ल्ड का होता है और 50% पोर्शन जो होता है आपका वर्चुअल वर्ल्ड का होता है। लेकिन जब आप virtual reality में आते हो तो रियल वर्ल्ड से आप पूरी तरह से कट जाते हो, मैक्सिमम पोर्शन आपका वर्चुअल वर्ल्ड का रहता है। ये आप देख सकते हो, ये मैंने एक जस्ट कंपैरिजन के लिए बनाया है कि ग्राफ कैसे ऊपर उठ रहा है। डिस्टेंस, ये वाला पोर्शन अगर आप देखो तो मैक्सिमम रियल वर्ल्ड है, ये आपका रियल वर्ल्ड है, इसमें आप कोई वर्चुअलिटी नहीं है। धीरे धीरे आप आगे बढ़े, आप एआर में आए तो रियल वर्ल्ड में ही मैंने एक डक का एक इमेज या फिर एक अवतार वहाँ पे बना के रख दिया। अब जैसे ही मोबाइल से आप कुछ ऐसा देखोगे सामने तो आपको मोबाइल में दिखाई देगा, ओके ऐसा कुछ है, ठीक है, ये एक डक का वो मुझे दिखाई दे रहा है। वैसे ही जो आपका ये एमआर है, एमआर में आप चीज़ों को इंटरेक्ट कर सकते हो। जो दो ऑगमेंटेड चीज़ मैंने रखे हैं वो दोनों इंटरेक्टेबल हो सकते हैं। virtual reality में सभी कुछ मैंने खुद से प्रिपेयर किया है, सब कुछ मैंने खुद से बनाया है, तो ये सभी चीज़ें इंटरेक्टेबल होती हैं, यानी जैसे आप जाके उसको टच कर सकते हो, उसको फील कर सकते हो, ठीक है। चलिए, यही चीज़ मैंने इसको यहाँ पर लिखा भी है स्लाइड में, आप देख सकते हो कि augmented रियलिटी क्या है, overlays information on the real world. Actual world में एक्चुअल टेबल पर एक वर्चुअल चीज़ रखा हुआ है, जो कि ऐसे आप देखोगे नेकेड आई से तो नहीं दिखाई देगा, लेकिन वहीं उस एप्लीकेशन मोबाइल में उस एप्लीकेशन को खोल के उसके सामने आप अगर स्कैन करोगे तो हो सकता है आपको वहां पर एक कुछ ऑगमेंटेड चीज़ दिखाई दे जाए, कुछ डक दिखाई दे जाए, कुछ माउस दिखाई दे जाए, बॉटल दिखाई दे जाए, जो चीज़ मैंने क्रिएट करके वहां रखा होगा वो दिखाई दे जाएगा, ठीक। अब आते हैं वर्चुअल वर्ल्ड में। यहाँ पर entirely new world occludes your vision, मतलब आप बाहर के दुनिया से हट जाते हैं, इसमें केवल आप फोकस रह जाते हैं, ठीक। अब जैसे देखिए यहाँ पर कैसे उसको समझाया गया है। तो जो आपका एआर है, इसमें ये जो बंदा है ये फिजिकल वर्ल्ड में है, ठीक है, ये बस अपना हाथ ऐसे रखे हुए है और इसको लग रहा है कि सामने से जो अवतार है वो इसे हैंडशेक कर रहा है, इसे कुछ हैंड में फील नहीं हो रहा है, ठीक है। वही आपका जो मिक्स्ड रियलिटी है, इसमें आपका जो डिजिटल एलिमेंट्स हैं वो फिजिकल और डिजिटल एलिमेंट इंटरैक्ट कर सकते हैं। मतलब हमने कंट्रोलर के थ्रू उसको, अब हैंड्स मैंने आपको बताया था ना कि कंट्रोलर के थ्रू हम उसको डिजिटल हैंड्स बनाते हैं अपना। यहां पर आप देख सकते हो ये वाला जो चीज़ है डिजिटल हैंड आपको दिख रहा है, जैसे ही आपने आप कंट्रोलर पहन लोगे तो आपके स्क्रीन में ये आपका हाथ ऐसे दिखने लगेंगे, डिजिटल हैंड्स, ठीक है।
तो ये जो आपका बंदा है फर्स्ट में augmented reality में यहाँ पर, तो ये बंदा ये जो ऑगमेंटेड थिंग है उसको देख पा रहा है, उसको टच नहीं कर सकता है। बट मिक्स्ड रियलिटी में आप उसको देख सकते हो, वर्चुअल हैंड से टच कर सकते हो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग virtual reality में, मतलब हम एक्चुअली हैं फिजिकल वर्ल्ड में, बट हमारा अवतार जो है, ये जो रियल पर्सन था इसका अवतार यहाँ पे क्रिएट हुआ और ये वर्चुअल वर्ल्ड में है। अब ये दोनों एक दूसरे से हाथ भी मिला रहे हैं वर्चुअल वर्ल्ड में, उन दोनों एक दूसरे से इंटरेक्ट भी कर रहे हैं, बात भी कर रहे हैं और सारी चीज़ें हो रही हैं। तो ये क्या हुआ, ये टोटली वर्चुअल वर्ल्ड में पहुंच चुका है। जैसे आपको एग्जाम्पल याद होगा, आ, मैंने रोबोटिक्स जिसमें पढ़ाया था उसमें भी एक एग्जाम्पल दिया था, अवतार थ्री डी जो मूवी था उसमें जो दो बंदे थे, एक लेडी थी और एक जो लड़का मेन रोल में था, वो एक ऐसे डिवाइस में जाके लेट जाता था और फिर वहाँ पर वो एज अ नावी के रूप में बन के बाहर आ जाता था, जो आपका पेंडोरा था वहाँ पे। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर होता है कि आप जैसे ही हेडसेट को पहनते हो यहाँ पर ऐसे, उसके बाद आप, आपके पास लॉगिन आईडी पासवर्ड होता है, आप लॉगिन आईडी पासवर्ड में अपना एंट्री करते हो, तो आप एक्टिवेट जैसे यहाँ से होता है, तो आप एज अ उस वर्चुअल वर्ल्ड में एक आपका अवतार क्रिएट होकर सामने आ जाता है और वो फिर उस वर्चुअल वर्ल्ड से चीज़ों को इंटरेक्ट करता है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप यहाँ पर देखो तो फिजिकल रियलिटी में आपके पास, आप मान लो ये आप हो और आपके पास एक बॉल है जिसको आप छू सकते हो, ठीक है, अपने हाथ में, जैसे ये माउस है, मैं इस माउस को हैंड में ले सकता हूँ, तो ये है फिजिकल वर्ल्ड कि मेरे पास मेरे हाथ में मेरा फिजिकल माउस है। augmented reality में क्या होगा, वही मैं आपको बताया कि मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, मुझे यहाँ पर टेबल पर एक माउस का ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा जब मैं अपने मोबाइल से इसको ऐसे देखूंगा तो, ठीक है, ऐसे यहाँ पे कुछ नहीं दिखाई देगा मुझे वाया कैमरा या फिर जो एप्लीकेशन होगा उसके थ्रू। मिक्स्ड रियलिटी में कोई एक और बंदा भी है, उसे भी यहाँ पर वो वही डिजिटल वर्जन दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है और हम दोनों इंटरेक्ट कर रहे हैं इससे। और virtual रियलिटी में क्या हुआ कि मैंने कंट्रोलर पहन लिया हाथ में, मैंने वो हेडसेट लगा लिया, अब मुझे ये माउस दिखाई दे रहा है, मैं अपने डिजिटल हैंड से, जैसे मैं यहाँ से कंट्रोल कर रहा हूँ, मैं अपने डिजिटल हैंड से उस माउस को जाके वर्चुअल वर्ल्ड में उठा भी सकता हूँ, देख भी सकता हूँ, ऐसे करके मैं पलट के रख भी सकता हूँ। ये हुआ आपका virtual reality. चलिए, जो हेडसेट का मैं बात कर रहा था, मार्केट में कई सारे हेडसेट अवेलेबल हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, इतना आपको जाने की जरूरत नहीं है कौन से हेडसेट हैं क्या, बस इतना जानिए कि मार्केट में कई सारे हेडसेट अवेलेबल हैं। मेनली आपका अगर देखो तो ऑक्यूलस काफ़ी फेमस है जो कि आपका फेसबुक का है। ऑक्यूलस गो सबसे बेसिक वर्जन था, अब तो क्वेस्ट आ चुका है, ऑक्यूलस क्वेस्ट जो है, तो इसके भी कई वर्जन्स आ चुके हैं, जो लेटेस्ट वर्जन है वो काफ़ी अच्छा है।
ऑकुलस रिफ्ट जो है आपका पीसी के लिए है और ये आपका नॉर्मल स्टैंड अलोन है कि आप कहीं भी इसको लेके आराम से घूम सकते हो। जैसे मोबाइल है आप लेके घूम रहे हो, वैसे ही इसको भी आप कहीं पे भी लेके घूम सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको हेडसेट लगाना है और आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने कैटेगराइज भी कर दिया है। सबसे पहला जो बेसिक वर्जन था उसमें क्या था कि आपको एक बॉक्स दिया जाता था और उसमें खोलने का ऑप्शन होता था, आप अपना मोबाइल डाल सकते थे। मोबाइल में आपके एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होता था, उस बॉक्स में आप मोबाइल डालते थे और तब उसको ऐसे पहन के देखते थे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको ऑप्शन बना हुआ है मोबाइल डालने का, ये वाले पोर्शन में, यहाँ वाले पोर्शन में। इन जो स्टैंड अलोन सिस्टम होते हैं इसमें इनबिल्ट रहते हैं एंड्रॉयड डिवाइसेस, और जो पीसी के लिए होता है रूम स्क्रीन, रूम स्केल का, वो आप पीसी से कनेक्ट कर सकते हो डायरेक्टली। चलिए, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप एक बार देख सकते हैं कि कैसे कैसे काम होता है। आप इनपुट देते हो तो इनपुट एक बार पहले एप्लीकेशन इंटरफेस में जाता है, उसके बाद फिर हार्डवेयर के थ्रू आपको देख सकते हो हेडसेट में। चलिए, मेन जो पॉइंट है आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एप्लीकेशन। ये सब चीज़ें जो हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जो टेक्निकल फील्ड में है। जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन किस चीज़ का, तो देखिए जो आपका virtual reality है उसका एप्लीकेशन कैसे हो सकता है। जैसे मान लो आप एएसआई को जानते होंगे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, वो कहीं कहीं पर खुदाई करती है। ऐसे इन्वायरमेंट है जहां पर जाना बहुत ट्रबलसम है, ठीक है। तो अब जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ हैं उनको ट्रेनिंग के लिए अगर हम ऐसा कोई सिमुलेटर तैयार करके दे दें कि अगर इस तरह का एनवायरनमेंट हो तो कैसे क्या एक्शन लेना है, कैसे वो, जैसे आप, आप कभी देखे होंगे जब इंडक्शन होता है किसी भी कंपनी में या फिर किसी आप नए महकमे में ज्वाइन करते हो तो आपको कुछ दिन तक सिखाया जाता है कैसे क्या क्या करना है। तो उसके लिए आपको बेस्ट क्या हो सकता है कि विजुअल अगर आपको मैं दिखा दूं, जैसे मान लो मैंने किसी माइन में गया, वहाँ का मैंने एक three sixty degree video, video shoot कर लिया और फिर मैं लाके उसको सिमुलेटर में दिखाऊं कि हाँ ऐसे है, तो ये सब चीज़ें ए, जो AR/VR है उसका काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। फिर आप देखो आर्ट एंड डिज़ाइन, आप किसी बंदे का एक अच्छा सा आर्ट बना सकते हो, डिज़ाइन बना सकते हो, उसका फोटो बना सकते हो, उसका एक स्कल्पचर तैयार कर सकते हो वर्चुअली जिसको आप देख सकते हो। उसके बाद फिर आपका डिजीजेस को दिखाने के लिए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को दिखाने के लिए इंजीनियरिंग में आप यूज़ कर सकते हो। जो डिफरेंट मॉडल्स होते हैं, मोटर है, जनरेटर है, ट्रांसफार्मर है, इन सभी के मॉडल्स दिखाने के लिए, इनसाइड क्या हो रहा है, अंदर क्या हो रहा है, वो झांक सके, देख सके। जैसे मैंने कहा स्कल्पचर बनाने के लिए, तो आप ये देख सकते हो, ये एक वर्चुअल स्कल्पचर है जो कि फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट का है, जो उन्होंने खुद से बनाया है। आपको देख के ये रियल लग रहा होगा, बट ये रियल नहीं है, ये वर्चुअल है, ठीक है। चलिए, वर्चुअल टूर्स कर सकते हो आप, जैसे आ, आप अगर कभी देखो तो जयपुर का किला आपने गए होगे, हो सकता है, या फिर आपने लाल किला देखना है तो लाल किला घर बैठे बैठे आप वहाँ पर टूर कर सकते हो। जैसे videos तो अवेलेबल हैं लाल किला के भी, बट videos में आप जो बंदा रिकॉर्ड कर रहा है उसके हिसाब से चल रहे हो कि मतलब अगर उसने इस वाला पोर्शन पीछे वाला पोर्शन छोड़ दिया तो आप देख नहीं पाओगे। बट वर्चुअल वर्ल्ड में अगर उसका मैं एक पूरा अवतार क्रिएट कर देता हूँ तो क्या होगा, हूबहू रिप्लिका होगा आपका लाल किला का, एक एक माइन्यूट डिटेल्स होगा। जहाँ पर छोटा गेट है वहाँ पे वो छोटा गेट होगा, जहाँ पर फूल पत्तियाँ हैं, बाग हैं, तालाब है, वो सभी चीज़ें उसमें दिखाई देंगी। तो आप घूम के वर्चुअली घूम घूम के आप देख सकते हो आराम से, ठीक है। चलिए अब आते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ एप्लीकेशन किस तरह से दिखता है। ये जो आप देख पा रहे हो, ये थोड़ा सा आपको देखने में पता तो चल गया होगा कि एक्चुअल थिंग नहीं है, ये एक वर्चुअल वर्ल्ड है जिसमें ये जो टेबल है, ये टेबल, ये टेबल, ये सोफ़ा जो है, यहाँ पर जो स्क्रीन है, ये सभी वर्चुअल बनाए गए हैं, मतलब ये डिज़ाइन किए गए हैं। ये जो सोफ़ा है ये भी आपका वर्चुअल है। तो ये ऐसा ही वर्चुअल वर्ल्ड की मैं बात कर रहा था कि जब आप virtual reality में आते हैं तो आपके लिए एक अलग से इन्वायरमेंट बना दिया जाता है जो कि देखने में एग्जैक्ट, ये आपको देख के लग रहा होगा ना किसी ऑफिस का है, किसी ऑफिस का पोर्शन है ये, जो मीटिंग रूम हो सकती है, या फिर साइड में जहाँ पर लोग बैठ के चिट चैट कर सकते हैं रिसेस में, या फिर रिफ्रेशमेंट जो रूम होता है वहाँ पर। तो ऐसा ही सेम रिप्लिका मैंने बना दिया है, जो रिप्लिका मतलब जो सेम चीज़ को मैं एज अ डिजिटल वर्जन में कर दिया। तो जो चीज़ वहाँ फिजिकली प्रेजेंट है सेम चीज़ मैंने सेम इन्वायरमेंट यहाँ पे क्रिएट कर दिया। अब अगर कोई बंदा यहाँ पर अवतार उसका आता है तो उसको लगेगा कि हाँ अच्छा मैं तो सेम एटमॉस्फेयर में हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं एक आपको एक video प्ले करने जा रहा हूँ, ठीक है, ये video मेरा ही है, इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर एक, सॉरी वो एक्चुअली हम्म जैसे आप यहाँ पर देखो, video को मैं प्ले कर रहा हूँ फिर से, आप लैपटॉप के स्क्रीन में देखो, लैपटॉप के स्क्रीन में आपको एक सोफ़ा दिखाई दे रहा होगा और पीछे वॉल्स हैं। तो ये जो एक्चुअल सोफ़ा है ना, ये क्रिएट किया गया है कैड सॉफ्टवेयर में, डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर में, स्केचर्स हैं और भी बहुत सारे हैं, उसमें आप उसको क्रिएट कर सकते हो सोफ़ा को। मैंने सोफ़ा को क्रिएट करके वहाँ पे रख दिया, ठीक है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना स्क्रीन पर, जो लैपटॉप का मेन स्क्रीन है उस पर देखना।
मैंने वो हेडसेट पहना, जैसे ही मैं एक्टिवेट करूंगा तो यहाँ पर मेरा जो एक यहाँ पर अवतार आप देख पा रहे होंगे, किसी और बंदे का वो अवतार है, उसने हेडसेट अभी पहना नहीं है तो वो उसका आपको सर नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, बट बस आपको उसका शरीर दिखाई दे रहा है। जैसे ही वो हेडसेट पहनेगा, अपना लॉगिन आईडी डालेगा, उसका सर भी वहाँ पे आ जाएगा और वो मूवमेंट भी कर सकता है। मैंने हेडसेट पहन रखा है, मैं मेरा अवतार वहाँ पे क्रिएट हो चुका है उस इन्वायरमेंट में, और मैं अब वहाँ पे इंटरेक्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैं वहाँ पे देखिए एक टे, टेबल पर वहाँ पर दो चीज़ें रखी हुई हैं, मैं वहाँ पे जा रहा हूँ, मैं घूम रहा हूँ, अपने चेहरे को घुमा के सब कुछ देख पा रहा हूँ, जैसे फिजिकल वर्ल्ड में आप देखते हो उधर से उधर, जैसे देखो मैं मूव कर रहा हूँ यहाँ पर अपने हिसाब से, तो वो भी वहाँ पे मूव कर रहा है। आपका जो आपको विजुअल्स हैं वो मूव कर रहे हैं। मैं उस टेबल पर जाके उन जो दो स्टफ्स रखे हुए हैं, ऑरेंज और ब्लू और ब्लैक रंग के, मैं उसको जाके टच भी कर सकता हूँ, हाथ में होल्ड भी कर सकता हूँ। वो वीडियो किसी प्राइवेसी कारण से मैं दिखा नहीं सकता हूँ, क्योंकि मैं जिस पहले जिस ऑर्गेनाइजेशन में था उसके कुछ प्राइवेसी टर्म्स हैं, इस कारण से मैं आपको एक बस बेसिक दिखा रहा हूँ कैसे ये चीज़ें काम करती हैं, ठीक है। ये हुआ आपका क्या, virtual reality, मतलब आप भी वर्चुअल वर्ल्ड में, ये बंदा देखिए, ये आप वर्चुअल वर्ल्ड में हैं, वर्चुअल थिंग्स को आप अपने वर्चुअल हैंड से उठा पा रहे हो, एक्सेस कर पा रहे हो, ठीक है। अब आते हैं augmented reality पर। ये आपका एक मतलब क्या बताऊं आपको, एक मैप का इमेजिन कर लीजिए, जैसे आप जो गूगल मैप यूज़ करते हो, तो ये मतलब आप ऑफिस का एक मैप है जिसमें आप ये सभी जो पीछे वीडियो चल रहा है ये एक्चुअल वीडियो है, बस उसमें ये जो चीज़ें हैं, ये जो एरो आप दिखाई दे रहे हो, ये ऑगमेंट किया गया है। तो यही है आपका augmented reality, कि आप मूव कर रहे हो, एक्चुअल वर्ल्ड में आप ट्रेवल कर रहे हो। जैसे मैं यहाँ पे वॉक कर रहा हूँ, देखो मैं यहाँ पे वॉक किया, फिर मैं ऐसे मुड़ गया, तो सामने जो ऑफिस के जो ये पार्ट है वो रियल है जो बैकग्राउंड में है, बस ये जो पीले रंग का आपको धारी धारी दिखाई दे रहा है ये ऑगमेंटेड है, ये जाकर वहां पर स्टॉप हो जाएगा। ये गया और जैसे ही डेस्टिनेशन उसको पता चल गया, ये एक मैप है कि मैंने स्टार्टिंग और एंडिंग डेस्टिनेशन डाल दिया तो वो कैसे रिएक्ट करेगा, ठीक है। और लास्ट में ये जो है आपका, ये आपका, आप देखो जैसे मैं आपको बता रहा था ना कि आप जो चीज़ें हैं उसको मैंने कैसे एक वर्चुअल अवतार बना के यहाँ पे डाल सकता हूँ। जैसे ये चेयर है, मैंने इसका एक वर्चुअल अवतार बना दिया और यहाँ पर सेटअप कर दिया। ये ब, ये जो बंदा है इसने हेडसेट पहन रखा है और इस कंट्रोलर के थ्रू उसको सेटअप कर रहा है। तो यही है टोटल आपका AR/VR, ठीक है। अब इसमें चैलेंजेस क्या हो सकते हैं, तो देखिए आपको देख के लग रहा होगा कि इसमें कॉस्ट कितना होगा, क्योंकि इस एनवायरनमेंट को बनाने के लिए एक बहुत स्किल चाहिए होगा। उस स्किल को जो बंदा जिसने इस पर इतना दिन मेहनत किया होगा जब वो कंपनी में आएगा तो वो रिम्यूनरेशन भी ज़्यादा मांगेगा, उसके उसके पैकेज भी हाई होंगे, तो इम्प्लीमेंटेशन कॉस्ट भी है, plus technology and skill gap भी है। बहुत लोगों को इसके बारे में भी आइडिया ही नहीं है, बहुत लोग इसके बारे में कुछ जानते ही नहीं है, ठीक है। जो इंजीनियर्स या फिर जो ग्राफिक डिज़ाइनर अभी पास आउट हो रहे हैं, उनको बहुत लोगों को इसके बारे में कुछ आइडिया ही नहीं है, तो टेक्नोलॉजी गैप है बहुत सारा। रिसोर्स की स्कैरसिटी है, resource in the sense of human resource भी, और जो वर्चुअल हम लोग प्रोडक्ट्स बनाते हैं उसमें भी जो स्टफ्स हमें चाहिए, जिस तरह का ग्राफिक डिज़ाइन चाहिए या फिर इन सभी चीज़ों की ज़रूरत है, ये काफ़ी कम है हमारे पास, स्कारसिटी है। और प्लस कंपीटिंग प्रायोरिटीज़ भी हैं। अब देखिए, हम कभी भी इन्वेस्ट करते हैं कुछ तो हम चाहते हैं कि हमें शॉर्ट टर्म में भी कुछ इनपुट मिले, लॉन्ग टर्म में तो मिले ही, बट शॉर्ट टर्म में भी कुछ मिले। तो जो कंपनीज है ना, वो बहुत ज़्यादा इस पर खर्च नहीं करना चाह रही हैं, क्योंकि इसका फ्यूचर बहुत क्लियर उन्हें दिख नहीं रहा है, मतलब नियर फ्यूचर में उनको बहुत कोई आउटकम नहीं दिखाई दे रहा है, और इस कारण से आर एन डी में बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं हो रहा है। कुछ आ, मतलब लिमिटेड कंपनीज ही हैं जो इस पर रिसर्च कर रही हैं, ठीक है। प्लस एक और बात है कि परसेप्शन ऑफ टेक्नोलॉजी, जैसे मैंने आपको जो ये एग्जांपल दिखाया है, ये सभी इंटरप्राइज वर्जन है, मतलब कैसे कंपनीज यूज कर सकती हैं, कैसे डे टू डे लाइफ में यूज होता है। बट एक नॉर्मल ह्यूमन लाइफ, ह्यूमन के टेंडेंसी में क्या होता है, AR VR मतलब gaming, in the sense game ही समझते हैं लोग। यंग लोग तो कुछ समझते भी हैं, बट जो जनरली थोड़े एजेड हैं उन सबको लगता है कि हाँ ये गेम ही खेल रहा है। जैसे मॉल्स में भी हम लोग देखते हैं, AR VR का नाम सुनते हैं तो मॉल्स में केवल हम गेम ही देखते हैं। तो हमारा एक परसेप्शन बना हुआ है टेक्नोलॉजी के बारे में। और लास्ट है आपका cyber security and regulatory concern. अब देखिए, चीज़ें अगर आप ऑनलाइन डाल रहे हो तो जाहिर सी बात है ऑनलाइन आते के साथ साइबर सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा कंसर्न हो जाता है। तो जाहिर सी बात है, अब जब लॉगिन आईडी पासवर्ड आप क्रिएट कर रहे हो, अब एक बात समझो, ये चीज़ें बहुत महंगी हैं। जो आपके डिवाइसेज हैं, ये डिवाइसेस काफ़ी महंगे होते हैं। जो आपका ऑक्यूलस क्वेस्ट है वही आपका पैंतीस चालीस हज़ार के आसपास आता है, फिर जो आपका रिफ्ट है ये तो लगभग लाख रुपए से ज़्यादा का है। तो अब एक बात बताओ, क्या नॉर्मल बंदा इसको अफोर्ड कर पाएगा? नहीं। अफोर्ड कौन करेगा? किसी भी कंपनी का या तो हायर ऑफिशियल, ठीक है, जो थोड़ा ऊपर ऑफिशियल होगा, या फिर कोई एक अच्छा पर्सन जिस जिसकी आ, मतलब फाइनेंशियल स्थिति अच्छी होगी। अब क्योंकि फाइनेंशियल स्थिति अच्छी है तो जाहिर सी बात है उसके पास डेटा भी अच्छा होगा, अच्छा खासा होगा। उसके उसकी अगर मान लो उसको मैं एक्सटॉर्शन कर, करना चाहूँ तो वो काफ़ी अच्छा पैसा लोग उसे कमा सकते हैं। तो जाहिर सी बात है सिक्योरिटी का इशू होगा। यूज़ कौन कर रहा है? हायर ऑफिशियल्स। उनके पास डेटा भी बहुत मतलब कॉस्टली होता है, कीमती होता है। जैसे मान लो आपने सुना होगा कि इस कंपनी ने जो आपके वेंडर कंपनी था उस पर डिफेमेशन केस डाल दिया, उन पर डेटा ब्रीच का केस डाल दिया। डेटा ब्रीच का केस क्यों डाला? क्योंकि उनसे डेटा लीक हो गया। तो वैसे ही अगर मान लो किसी ऑफिशियल के द्वारा डेटा लीक हो जाता है तो वो एक काफ़ी बड़ा इशू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब चैलेंजेस है आपके ए आर और वी आर के। तो आशा है आपको ए आर और वी आर के बारे में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। जो नोट्स है आपका इसका मैं आपको Telegram चैनल पर पोस्ट कर दूंगा।